अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है सो अपन कल जो है सो Telangana के 10th के SSC रेगुलर स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट रिलीज़ हुआ, उसके बारे में अपन बात करेंगे। फिर देन उसके बाद में ts polycet के एडमिशन डेट और कैसा एग्ज़ाम कब रहेगा उसके बारे में भी बात करेंगे। देन इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग भी, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के रिगार्डिंग भी बात करेंगे। फिर then TS inter EAMCET मतलब ts eamcet के स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग भी बात करेंगे। फिर देन उसके बाद में jntuh के रिगार्डिंग भी बात करेंगे, जो कि फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए है। jntuh के एग्ज़ाम कब कैसा ऑनलाइन ऑफलाइन रहेगा, टाइमिंग क्या रहेंगी, पेपर पैटर्न क्या रहेगा, पूरा डिस्कस करेंगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी समझ में आए। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं, आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कल Telangana का SSC वालों का रिज़ल्ट रिलीज़ हुआ, जो कि आप लोग रिज़ल्ट देख लिए होंगे कई सारे स्टूडेंट्स, और माशाल्लाह से कई सारे स्टूडेंट्स को अच्छा सा रिज़ल्ट आया। मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को टेन बाई टेन और फिर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को नाइन के अंदर आया, एट मतलब एट जी पी ए के टेन जी पी ए के बीच में आया ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को मार्क्स। तो और जो है सो अब जो बच्चे टेंथ हो गया, अब वो लोग अब इंटरमीडिएट में या फिर डिप्लोमा, पॉलीटेक्निक या फिर अपने वोकेशनल कोर्सेस जो भी एडमिशन्स लेना चाह रहे, तो अपन ts polycet के बारे में बात करेंगे, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी जो बच्चे टेंथ के बाद में डिप्लोमा में एक एडमिशन लेना चाह रहे पॉलीटेक्निक, उन लोगों को एंट्रेंस एग्ज़ाम लेना रहता, उसके लिए आपको क्या है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना रहता। तो जो कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो डेट, अगर जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है पॉलीटेक्निक डिप्लोमा में लेने के लिए, तो आप लोगों को जो है सो ट्वेंटी फोर्थ मई से आप लोगों की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट चालू होने वाली है, जो कि जून की इलेवन तक विदाउट फाइन चलने वाली है। फिर देन आपको है सो जून थर्टीन तक विथ फाइन है, फिर और आपको एक्सटेंड विथ फाइन के साथ आने वाला है। अगर आपको विदाउट फाइन पे करना है तो आप जून इलेवन से पहले बंद दीजिए। तो अब रही बात एग्ज़ाम्स की फ़ी तो पे कर लेंगे आप, तो एग्ज़ाम्स कब रहेंगे बोल के कई सारे स्टूडेंट्स को डाउट है। तो ये जो है सो पॉलीटेक्निक के एग्जामिनर जो कंडक्ट करने वाले वो लोग ये बोल दिए कि कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को देखते हुए हम कुछ भी डेट अभी तो नहीं बोलेंगे, मगर एज़ पर सिचुएशन देखते हुए हम आपको शेड्यूल रिलीज़ करेंगे जो कि आपको सूटेबल रहेगा। क्यों बोले तो अगर आपको एडवांस में टाइम टेबल दे दिए फिर कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ रहे तो आप लोग परेशान होते हैं ना, तो वो बेसिस पे देखते हुए आप लोगों को क्या बोले बोले तो ये लोग जल्दी रिलीज़ करेंगे। और जो है सो जैसा पॉलीटेक्निक आपका एग्जाम्स होएगा तो आपको जो है सो रिजल्ट कब आएगा बोले तो विद इन टेन डेज़ में आ जाएगा। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा पॉलीटेक्निक के रिगार्डिंग। जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है जाके अप्लाई कर ले सकते हैं। क्यों बोले तो बहुत ही अच्छा कोर्स है पॉलीटेक्निक। इसके अंदर क्या है बोले तो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ज़्यादा मिलती और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया। अगर आपको टाइप्स ऑफ कोर्सेज क्या है, कौन सा कोर्स लिए तो क्या अच्छा रहता, पॉलिटेक्निक का होना है तो आप इंशाल्लाह आप कमेंट करिए, उसके ऊपर भी मैं कभी डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। फिर रही बात इंटरमीडिएट के रिगार्डिंग, इंटरमीडिएट के कई सारे सब्सक्राइबर्स बार बार कमेंट करके पूछ रहे सर inter फर्स्ट ईयर के रिगार्डिंग कुछ अपडेट आई क्या, या inter सेकंड ईयर के रिगार्डिंग कब कुछ अपडेट आई, फर्स्ट ईयर का रिजल्ट कब आने वाला है बोले तो inter फर्स्ट ईयर के रिगार्डिंग एक बात क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि सीबीएसई वाले क्या करे थे, आपको फर्स्ट ईयर के बच्चों को पास करे थे ना, तो आप लोगों को भी वैसे पास कर दिए, प्रमोट कर दिए। अब रिजल्ट का आप लोग वेट कर रहे हैं, इंशाल्लाह जून फर्स्ट वीक में आपको रिजल्ट कब आएगा मालूम होगा। अब रही बात सेकेंड ईयर की, सेकेंड ईयर का है सो सीबीएसई का क्या है, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन चल रहा, दो जने एक जने एग्जाम्स कैंसिल करो बोल के पिटीशन डाले, एक जने एग्जाम्स लो बोल के पिटीशन डाले। तो अब अपने को देखना है होंगे या नहीं होंगे। जैसा भी आपको अपडेट आएंगे मैं आपको उसके रिगार्डिंग आपको अपडेट दूंगा। और जो रही बात सेकेंड ईयर सप्ली के स्टूडेंट्स से, सप्ली स्टूडेंट्स को मिनिमम मार्क्स से पास कर दिए बोल के आप लोगों को ऑलरेडी जब जियो पास कर उसके अंदर क्लियरली मेंशन कर दिए थे। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। जो बच्चे अब इंटरमीडिएट में है उनके रिगार्डिंग क्या अपडेट है बोले तो latest ts eamcet के रिगार्डिंग अपडेट है, जो कि ts eamcet के एडमिशन जो ऑनलाइन करना था आपको अप्लाई, तो उसकी डेट 18 मई थी ना, अब जो एक्सटेंड करके 26 मई कर दिया, मतलब आपको अभी एक 4-5 दिन का ही टाइम है। अगर आप अभी तक अप्लाई नहीं करें तो अभी अप्लाई कर लिया। क्यों बोले तो ये एक ऐसा रास्ता है बोले तो जो आपको inter से आपको हाई हायर लेवल स्टडी तक जाता। तो बस बच्चे इसके लिए क्या है, अच्छे कॉलेज में लेने के लिए लॉन्ग टर्म कोर्स भी करते, बाद जने ऐसा ही कर लेते। तो एक, एक eamcet एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आपको एग्ज़ाम जो कि आप अप्लाई कर रहे हो तो इससे आपको क्या है हायर स्टडीज़ में ईजिली आप लोग जा सकते हो। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आप विदाउट फाइन जो पे करना है 26 मई तक पे कर सकते हैं। फिर देन उसके अंदर में रही बात आपको जो डेट एग्ज़ाम कब रहेगा बोले तो आपको जुलाई की 5 6 7 8 9 में रहेंगे, मतलब जो एग्रीकल्चर के है जो इंजीनियरिंग के दोनों का मिला के बोल रहा हूँ, जो मेडिकल और इंजीनियर। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा eamcet के रिगार्डिंग भी। और कुछ भी ऐसी अपडेट आए तो मैं मेरे चैनल पे अपडेट करते रहूँगा। ओके, फिर रही बात अपन jntuh के रिगार्डिंग बात करेंगे। jntuh B Tech B pharmacy four two semester paper pattern 2020 timing क्या है एग्ज़ाम की और ऑनलाइन रहेगा या एग्ज़ाम ऑफलाइन रहेगा, पूरा डिटेल में देखेंगे। क्यों बोले तो कई सारे जनों को डाउट है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम बोले तो कैसा लेंगे, क्या करेंगे, क्या क्या रहेगा। तो आई आप अपनों को इसके अंदर इंशाल्लाह मैं हर चीज़ क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो रही बात आपको देखो, पहली बात आपको ये फर्स्ट टाइम आप लोग ऐसा ऑनलाइन एग्ज़ाम लिख रहे हैं और जो कि ये है सो ए आई बेस्ड टेक्नोलॉजी के बेसिस पे ले रहे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम्स लेने वाले हैं, जो कि पेपर एग्ज़ाम तो ऑनलाइन है मगर पेपर क्या है बोले तो आपको पेन पे ही लिखना है, मतलब पेपर पेन पे ही एग्ज़ाम लिखना है, जैसा कि आपको डिस्प्ले पे ऐसा कंप्यूटर पे वो लिखना नहीं है। तो आपको एक रूम अपने हिसाब से घर में जो कि एक कोने में एक रूम देख लेके आपका मोबाइल, लैपटॉप या डेस्कटॉप उसके ऊपर फ्रंट कैमरा खोल लेके आपको एग्ज़ाम लिखना है। तो आपको जो क्वेश्चन है सो आपको आपके स्क्रीन पे दिखाया जाएगा, तो आपको उसमें से क्वेश्चंस देख के लिखना है। ओके, तो btech बी फार्मेसी के जो स्टूडेंट्स हैं जो कि एग्ज़ाम लिखने वाले हैं ये बार फोर्टी थाउजेंड स्टूडेंट है, तो फोर्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स को जो एग्ज़ाम लेने वाले हैं ये लोग ऐसा लेंगे बोल के ऑनलाइन में ये लोग एक लेटेस्ट चीज़ निकाले jntuh वाले। तो अब आप लोगों को ऑनलाइन एग्ज़ाम्स कब से रहने वाले, आपको तो टाइम टेबल आ गया होगा जो कि जून की फोर्टीन से है, ठीक है, जो कि आप सभी को मालूम है। अब रही बात एग्ज़ाम टाइमिंग की, जो पहले क्या था आपको एग्ज़ाम तीन घंटे का था, मगर आपको लास्ट टाइम भी कोविड नाइन्टीन की तरफ से टू आवर्स करे, अभी भी आप लोगों को है सो दो घंटे का एग्ज़ाम रहेगा। और देन फिर रही बात पेपर पैटर्न के रिगार्डिंग, अब पेपर पैटर्न प्रीवियस आएगा या फिर कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग लास्ट ईयर आया वैसा आएगा या फिर आप पुराना टाइप में आएगा बोले तो मैक्सिमम चांसेस ये है कि आप लोगों को फिफ्टी परसेंट चॉइस के साथ आपको पेपर आएगा, मतलब मैक्सिमम चॉइस रहेंगी, ठीक है। तो हो सकता है आप लोगों को ये चीज़ एक बेस्ट है। तो आप लोग कोविड नाइन्टीन के हिसाब से लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर जो बच्चों को पेपर आया जो कि दो घंटे है ना टाइमिंग, तो मैक्सिमम कोविड नाइन्टीन के हिसाब से फिफ्टी परसेंट चॉइस वाला पेपर आएगा। तो आपको जो है सो एग्ज़ाम लाइव लिखना है मगर पेपर में लिखना है। तो आप लोगों को जो है सो जैसा आप लोग एग्ज़ाम्स लिख लेंगे, और इसके अंदर क्या है बोले तो जैसा कि ईच स्टूडेंट को मतलब एक ट्वेंटी स्टूडेंट्स को एक इन्विजिलेटर रहेगा, मतलब जो कि उन्हें भी घर में रहेगा, मगर आपको स्क्रीन पे आपको पूरों को उन्हें एक साथ देखते रहेगा। फिर उसके अलावा भी आपको एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी ऐसी ये लोग लाए कि अगर आप अननेसेसरी मुंडिया इधर उधर करें, मतलब कुछ ऐसा देखने करे वैसा करे बोले तो उन्हें डिटेक्ट कर लेके क्या करता मालूम, वो सॉफ्टवेयर आपको टाइम लॉक कर देता, मतलब आप फिर एग्ज़ाम नहीं लिख सकते। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए आप लोग। इधर में बड़ा टारगेट क्या है बोले तो दो घंटे एक साथ बैठना है, फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के हिसाब से भी काम करना है, फिर आपको एक इन्विजिलेटर भी देखने वाला है जो कि बहुत आसान होने वाला नहीं है, मगर आप लोगों को अच्छा प्रिपेयर करिए इंशाल्लाह। और आपको देखना है। फिर उसके बाद में क्या करना है बोले तो जैसा एग्जाम हो जाता ना आपको पेपर में लिखते हैं ना, तो विद इन टेन मिनट्स में आपको क्या करना है, वो पेपर स्कैन कर लेना, वो पेपर्स को स्कैन कर लेके पीडीएफ में कन्वर्ट करके देन आपको क्या करना है बोले तो एक लिंक दी जाएगी, वो लिंक पे आपको सेंड कर देना है। आई होप आप लोगों को पूरा jntuh के रिगार्डिंग भी क्लियर हो गया होगा। तो ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। कुछ भी एजुकेशनल अपडेट चाहिए फिर या एजुकेशन के कुछ भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करिए, इंशाल्लाह मैं टाइम निकाल के आपके लिए वीडियो बनाऊँगा। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।